Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं बता रही हूँ परीक्षण, मापन एवं मूल्यांकन क्या है, यानी कि testmeasurementsandevolution. दोस्तों, आज इसके बारे में तीनों में डिफरेंस क्या है पूरी तरह से समझ जाएंगे। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, चाहे KVS, NVS, TGT, PGT, LT, सभी के सिलेबस के अकॉर्डिंग मेरे चैनल पे वीडियोज पड़े हुए हैं, आप उन सभी वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक परीक्षण, मापन एवं मूल्यांकन के बारे में जानते हैं। दोस्तों, जैसा कि सबसे पहले हम जानेंगे परीक्षण यानी टेस्ट क्या है। जैसा कि दोस्तों, आपके कौशल को, आपकी कैपेसिटी को चेक करने के लिए एक परीक्षा लिया जाता है। जैसे कि आप पाँच छः महीने तक ट्रेनिंग किए या आपको इतिहास सब्जेक्ट पढ़ाया गया पाँच छः महीने तक, अब आपके, आपने क्या सीखा इतने समय में तक, उसको जानने के लिए परीक्षा लेना तो आवश्यक है ही, तो उसका आपका परीक्षण किया जाता है। और फिर उस परीक्षा में आपने कितना परफॉर्मेंस किया तो उसको अंकों के रूप में लिखा जाता है, उसको मापन कहते हैं। और फिर उसका मूल्यांकन किया जाता है कि आपने कितना परफॉर्मेंस किया पिछले वर्षों के मुताबिक, या आपको कितना करना चाहिए था, कितना स्तर तक आप प्राप्त किए। जैसे सौ बच्चे हैं, उनमें से कैटेगरी वाइज लिखा गया कि इस बच्चे ने इतना पाया, इस बच्चे ने इतना पाया, उसके करके आप उसका मूल्यांकन करते हैं कि जो हम परीक्षण लिए हैं वो कहाँ तक सफल हुआ है। तो दोस्तों, जानते हैं पहले परीक्षण क्या है। जैसे कि परीक्षण मापन मूल्यांकन के बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू मैंने आपके सामने रखा कि परीक्षण, मापन, मूल्यांकन है क्या। दोस्तों, परीक्षण जो है, टेस्ट जो है, सूचनाओं को एकत्र करने की प्रक्रिया है, यानी एक विशेष कौशल के बारे में सूचनाओं या आंकड़ों को एकत्रित करने के लिए परीक्षणों की आवश्यकता होती है। जैसे कि physical education में विशेष तौर से परीक्षणों की आवश्यकता होती है। किसी कौशल के बारे में सूचनाओं को, आंकड़ों को एकत्रित करने के लिए परीक्षणों की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों, यह एक परीक्षण जो है एक प्रक्रिया है जिससे खिलाड़ी या व्यक्ति की व्यक्तिगत या सामूहिक रूप से उसके स्किल, उसके नॉलेज, उसकी कैपेसिटी, उसकी गुणवत्ता यानी क्वालिटी, कैपेसिटी, एप्टीट्यूड व प्रदर्शन क्षमता को चेक किया जाता है, उसका परीक्षा लिया जाता है। तब तो हमें पता चलेगा कि आपने अभी तक जो सीखा, क्या आप सच में सीखे हैं या कितना सीखे हैं, इस चीज का परीक्षा लिया जाता है परीक्षण में।
Physical education की बात कहें तो आपको दो महीना, तीन महीना ट्रेनिंग दिया गया, उसके बाद कंपटीशन होता है, प्रतियोगिता में आप जाते हैं, उस प्रतियोगिता में ही आपको दिखाई देता है कि आपने इतने दिन की ट्रेनिंग में क्या सीखा। तो दोस्तों ये टूल होता है परीक्षण, जिसके द्वारा एक व्यक्ति क्या व्यक्ति द्वारा कंप्लीट किए गए टास्क के क्वालिटी, परफॉर्मेंस एंड विश्वसनीयता की परीक्षा ली जाती है। जैसे दोस्तों किसी व्यक्ति की बास्केटबॉल खेलने की क्षमता मापना है तो जॉनसन बास्केटबॉल टेस्ट या नॉक बास्केटबॉल टेस्ट कहाँ परीक्षण करेंगे। इन परीक्षणों से जो आंकड़े प्राप्त होंगे अंक के रूप में, अंक के रूप में उसे हम मापन कहेंगे। दोस्तों इस प्रकार कौशलों में प्रदर्शन का स्तर का पता लगाने के लिए शारीरिक शिक्षा एवं खेलों में अलग-अलग परीक्षणों को वर्गीकृत किया गया है। जैसे फिजिकल फिटनेस में मोटर स्किल को नापने के लिए offer test, DCR test, Indiana test आदि का प्रयोग किया जाता है और इससे जो आंकड़े प्राप्त होते हैं वो मापन होते हैं। जो परीक्षा लिया जाता है उसको जांचने के लिए वो परीक्षण होता है। इस प्रकार परीक्षण द्वारा विद्यार्थियों की शारीरिक शक्ति, क्षमता, योग्यता, मानसिक संतुलन तथा विभिन्न क्रियाओं से संबंधित कौशलों की परीक्षा ली जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों, ये तो परीक्षण के बारे में आप अच्छे से समझ गए दोस्तों कि कोई भी आप कार्य किए हैं तो वह कहाँ तक आप सफल हुए हैं, क्या सीखे हैं, उसकी परीक्षा लेना ही परीक्षण कहलाता है। नेक्स्ट है मापन क्या है, यानी मेजरमेंट क्या है। दोस्तों जो भी आप परीक्षा लिए हैं उसको अंकों के रूप में जो प्राप्त होता है डाटा, वही मापन है। जैसे कि परीक्षा का अंकों में डाटा अंकित करना ही मापन होता है, मेजरमेंट्स होता है। किसी प्रेक्षण की मात्रा अंकों का निर्धारण करना, जैसे कि उसकी साइज क्या है, उसकी वेट क्या है, उसकी हाइट क्या है, उसकी कैपेसिटी क्या है Physical Education में, तो एक स्पेसिफिक स्कोर आता है इसमें। जिन परीक्षणों में संबंधित कौशल के स्तर को जानने के लिए परीक्षणों के अंतर्गत विभिन्न तकनीकों का प्रयोग किया जाता है, जैसे जिसे मापन कहते हैं। दोस्तों मापन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्रदर्शन का स्तर, शारीरिक स्वास्थ्य का स्तर, व्यक्तित्व की विशेषताओं का स्तर, खेल कौशलों का स्तर आदि विभिन्न मानक परीक्षण स्टैंडर्ड टेस्ट की सहायता से मापे जाते हैं।
तो दोस्तों इसके संबंध में एच एम बैरो ने कहा है कि परीक्षण द्वारा संख्यात्मक आंकड़े प्राप्त करने की प्रक्रिया को ही मापन कहते हैं। दोस्तों जैसा कि इसके बारे में सबसे पहले कि विभिन्न अंगों की माप के लिए फ्रांस के गणितज्ञ एल्दो क्वेटलेट ने एंथ्रोपोमेट्रिक विकसित की। दोस्तों एंथ्रोपोमेट्रिक क्या होता है कि इसके अंतर्गत शरीर के विभिन्न अंगों की लंबाई, मोटाई, गोलाई, जोड़ के कोण आदि का मापन किया जाता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन और बन जाता है दोस्तों कि एंथ्रोपोमेट्रिक की खोज किसने की या मापन विधि किसने प्रस्तुत किया, तो फ्रांस के गणितज्ञ एल्दो क्वेटलेट ने। और क्या किया जाता है एंथ्रोपोमेट्रिक में? शरीर के विभिन्न अंगों की लंबाई, मोटाई, गोलाई, जोड़ जोड़ के कोण आदि का मापन होता है। तो दोस्तों ये आप जानेंगे कि मापन किसे कहते हैं और परीक्षण किसे कहते हैं। जिस चीज को क्वालिटी और उसकी स्किल, उसके प्रदर्शन अभी तक क्या सीखा, उसको जानने के लिए परीक्षण किया जाता है और उसमें कितना वो अंक प्राप्त किया, वो अंकों के रूप में लिखना वो मापन हो गया। एंड दोस्तों अब बात करते हैं मूल्यांकन क्या है। अब दोस्तों परीक्षा भी हम ले लिए, मापन भी कर लिए, अब देखेंगे कि मूल्यांकन क्या है। मूल्यांकन में दोस्तों उसके स्टेटस यानी स्तर का निर्धारण कर, किया जाता है। जैसे कि जिस उद्देश्य के लिए हम बालक को ट्रेनिंग दिए थे या शिक्षा दिए थे, यानी कि शैक्षणिक उद्देश्यों को बालक द्वारा किस सीमा तक प्राप्त कर लिया गया गया है, यह ज्ञात करने की प्रक्रिया मूल्यांकन कहलाता है। ठीक है, शैक्षणिक उद्देश्यों को बालक द्वारा किस सीमा तक प्राप्त कर लिया गया है, यह ज्ञात करने की प्रक्रिया ही क्या कहलाता है, मूल्यांकन कहलाता है। यानी कि आपने जिस उद्देश्य से उस ट्रेनिंग को सीखा था, उस चीज को सीखा था, क्या आपने उस उद्देश्य को प्राप्त किया है? या देखा जाता है कि विद्या विद्यार्थियों ने किस सीमा तक अपना प्रोग्रेस किया है, किस सीमा तक उन्होंने अपने को परफॉर्मेंस को बढ़ाया है, स्किल डेवलप किया है। जैसे सौ बालक हैं, सौ बालक का अलग अलग अंक निर्धारित किया गया और ये देखा गया कि इतने बच्चे इसमें अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, इतने बच्चे कमजोर हैं, उसके आधार पर एक मूल्यांकन किया जाता है, एक विश्लेषण किया जाता है कि इन बच्चों को ज्यादा ट्रेनिंग की देने की आवश्यकता है अभी, और ये बच्चे ट्रेंड है, इसको दूसरे लेवल पर पहुंचाना है। जब मूल्यांकन होगा तभी तो पता चलेगा। तो मूल्यांकन के अंतर्गत परीक्षा के आधार पर किए गए मापन के अंकों, तथ्यों, मात्राओं आदि का विश्लेषण किया जाता है। मूल्यांकन शिक्षा, परीक्षा व मापन के बाद होता है।
पहले शिक्षा देंगे यानी ट्रेनिंग देंगे, फिर परीक्षण करेंगे, फिर मापन करेंगे, उसके बाद उसका विश्लेषण यानी मूल्यांकन करेंगे, जिसके आधार पर खिलाड़ी अथवा विद्यार्थी का कक्षा में स्थान, उपलब्धि में स्थान आदि का निर्धारण होता है। निर्धारण मानकों के अंतर्गत उसकी गुणवत्ता का आकलन किया जाता है। दोस्तों, इन तीनों को एक दूसरे से संबंधित हैं, परीक्षण, मापन, मूल्यांकन, testmeasurementsandevolution, ये तीनों एक दूसरे से संबंधित हैं। तो ऐसे दोस्तों एग्जाम्पल पूर्वक हम समझते हैं कि किसी खिलाड़ी की यदि जैविक क्षमता यानी वाइटल कैपेसिटी मापनी है, वाइटल कैपेसिटी क्या होता है दोस्तों? पूरी शक्ति से श्वास को अंदर लेना और पूरी शक्ति से बाहर छोड़ना, यानी यही आपका वाइटल कैपेसिटी होता है। तो किसी खिलाड़ी की अगर जैविक क्षमता वाइटल कैपेसिटी को मापना है तो इस हेतु हम परीक्षण करेंगे, यानी जैविक क्षमता परीक्षण वाइटल कैपेसिटी टेस्ट को अपनाएंगे इसका परीक्षण करने के लिए। फिर इसका मापने के लिए हम स्पायरोमीटर नामक उपकरण को सही तकनीकी के साथ प्रयोग करते हुए परीक्षण किया जाएगा और जो जैविक क्षमता यानी आंकड़ा आएगा वही इसका मापन कहलाएगा। मूल्यांकन और यह आंकड़ा जैविक क्षमता की नाम से यानी प्रमाप तालिका में स्थित हो रहा है, वह इसका मूल्यांकन होगा। यानी कि जो भी आंकड़े आया, सौ बच्चों का आंकड़ा अलग-अलग आया, वो उन सभी बच्चों का एक तालिका बनाएंगे और सभी का अलग-अलग स्कोर लिखेंगे और उसमें चेक करेंगे कि कितने सुधार की आवश्यकता है, कित-, कितने बच्चे अच्छे क्वालिटी परफॉर्मेंस हैं, कितने कमजोर हैं। तो ये आपका मूल्यांकन हो गया। यदि संबंधित प्राप्त आंकड़े मानक से ऊपर हैं तो मूल्यांकन के आधार पर कहा जाएगा कि व्यक्ति की जैविक क्षमता का स्तर अच्छा है। तो देखा जाएगा सौ बच्चे हैं, सबका जैविक क्षमता देखा जाएगा, किसका अच्छा है, किसका खराब है, किसका इंप्रूव करने की आवश्यकता है, किसका नहीं है। तो ये सब मूल्यांकन से पता चलेगा, विश्लेषण से पता चलेगा। तो दोस्तों ये था आपका परीक्षण, मापन, मूल्यांकन यानी testmeasurementsandevolution, तीनों क्या है इसके बारे में हमने जाना। I hope कि दोस्तों इन तीनों के बारे में आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं आपके लिए डेली बेसिस पे वीडियो ला सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।